आदाब, हमारा नाम तिमसाल मसूद है, हमारी पैदाईच लखनौ में हुई, लखनौ में ही पूरी तालीम हासिल की लखनू युनिवर्सिटी से उर्दू लिट्रेचर में पीच्डी किया और आजकल हम यहां कोलंबिया युनिवर्सिटी में हिंदी और उर्दू पढ़ाते हैं क्रियेटिव राइटिंग का हमेशा से बहुत शौख रहा और हमेशा कुछ न कुछ लिखते रहते हैं पिछले दिनों से उदय सहब से मुलाकात हुई तो इन्होंने अपने इस प्रोजेक्ट के बारे में बताया वो बहुत फैसिनेटिंग और बहुत बहुत दिल्चस्पल लगा किस तरह से ये स्टोरी टेलिंग और म्यूजिक, पपेट्री, शैडो जिन सब को साथ लेकर कुछ बनाना चाहते हैं और उसके लिए इनको कहानी जो चाहिए थी वो भी एक खास टाइम पीरियड में हो और बहुत डीपली रूटेड हो हिस्ट्री में और लोकल एलिमेंट्स में और उसके जो उसके जो उसकानी के जो रेफरेंसेज हैं कहानी में वो अच्छे खासे ऑथेंटिक हो तो हमने इसके उपर काम किया और एक कहानी तयार की यह को बहुत पसंद आ रही है उदैसा आपको कहानी हमको भी बहुत अच्छी लग रही है तो उसकी सिधी सिधी एक वन लाइन यह है कि इसका टाइम पीरियड है अर्ली 20th सेंचुरी कि उस वक्त दिली में एक शाही दर्बार हो रहा है ब्रिटिश अंपायर का शाही दर्बार और उसमें पतंग बाजी का मैदान लड़ेगा उसी जमाने में लखनौ में एक सीनियर कंकवबाज हैं आगा साहब वो इस उम्मीद पर देली जाना चाहते हैं और उस कॉंपटिशन में हिस्सा लेना चाहते हैं कि ये एक इतने बड़े अंपायर का दर्बार है वहां ये मुकाबला हो रहा है तो अगर जीत जाते हैं तो अच्छा इनाम मिलेगा बड़ा इनाम मिलेगा पैंशन चैद बन जाए तो इनकी बहुत उम्मीदें वाबस्ता हैं इस कॉंपटिशन से तो ये कहानी है इसकी तो देखिए उम्मीद है कि अब आप लोग को पसंद आएगी मेहनत बहुत कर रहे हैं उदै साहब सभी सभी लोग शुक्रिया